बच्चों, अभी तक के अध्यायों में हमने देखा कि किस प्रकार अर्थशास्त्र के अंतर्गत अनुसंधान की संपूर्ण प्रक्रिया सांख्यिकी को अपने साथ लेते हुए क्रमबद्ध तरीके से चलती है। जब हम अनुसंधान के क्षेत्र में आते हैं तो हमने देखा कि सबसे पहले हम अपने अनुसंधान से संबंधित आंकड़ों का संकलन करते हैं। आंकड़ों का संकलन करने के बाद उनको व्यवस्थित ढंग से उनका प्रस्तुतिकरण करना हमारा काम होता है। तो आंकड़ों को प्रस्तुत कैसे किया जाए, कैसे उनको व्यवस्थित किया जाए कि हम उन्हें आसानी से समझ सकें या कोई भी व्यक्ति जो उन्हें देखे उन्हें आसानी से समझ सके, इसके लिए हमको आंकड़ों का सारणीयन करना पड़ता है। कुल मिलाकर सारणीयन जो है वो आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण की एक विधि है। तो आइए देखते हैं क्या है आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण। आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के लिए सबसे पहले हम आंकड़ों को व्यवस्थित ढंग से एक सारणी में या टेबल में, हम एक टेबल फॉर्म में हम उनको लिख लेते हैं। लेकिन सिर्फ एक ही ऐसा प्रारूप टेबल का नहीं होता जहां पर सभी आंकड़ों को हम व्यवस्थित करके लिख सकें। सारणीयन का क्षेत्र भी अपने आप में काफी विस्तृत और व्यापक है। किस किस टाइप के टेबल होते हैं, कैसे कैसे हम सारणियों का निर्माण करते हैं, इस पूरी प्रक्रिया को हम इस चैप्टर के अंतर्गत देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि सारणीयन के लिए प्रोफेसर कॉर्नर, सेक्राइट्स और ब्लेयर का क्या कहना है।
एल आर कॉर्नर के शब्दों में सारणीयन किसी विचाराधीन समस्या को स्पष्ट करने के उद्देश्य से सांख्यिकीय तत्वों का क्रमबद्ध तथा व्यवस्थित प्रदर्शन है। सेक्राइस्ट के अनुसार सारणीयन वर्गीकरण द्वारा किए गए विश्लेषण को स्थायी रूप से रखने के समान बातों को योग्य स्थिति में रखकर उसे तुलना योग्य बनाने का साधन है। ब्लेयर के अनुसार विस्तृत अर्थ में समंकों की खानों एवं पंक्तियों में क्रमबद्ध व्यवस्था को ही सारणीयन कहते हैं।
तो हमने देखा कि तीनों ही अर्थशास्त्रियों की अगर परिभाषा को हम देखें तो तीनों का यही मानना है कि कहीं ना कहीं सारणीयन का एक मूल उद्देश्य हमने जिन आंकड़ों को संकलित किया है उनको व्यवस्थित ढंग से, उनको क्रमबद्ध तरीके से इस प्रकार प्रस्तुत करना कि कोई भी देखने वाला व्यक्ति उसको अच्छे से समझ सके, और दूसरी बात वो जो आंकड़े हैं हमने जो जिनको संकलित किया है उनको रोचक बनाया जा सके।
अब अगर हम बात सारणीयन के उद्देश्य की करें, क्यों करते हैं हम सारणीयन? जैसे कि पिछले अध्याय में हमने देखा था कि अगर हम आंकड़ों को एकत्र करके उन्हें इधर-उधर अस्त-व्यस्त छोड़ दें तो वो मृत प्राय होते हैं, एक मांस के टुकड़े की तरह होते हैं। लेकिन उन्हीं आंकड़ों को जब हम व्यवस्थित करके अगर जब हम लिख देते हैं तो वो आंकड़े हमारे समझने योग्य हो जाते हैं। तो क्या है इनके उद्देश्य, क्यों करना चाहिए हमको सारणीयन, आइए देखते हैं। सबसे पहली बात तो जब हम आंकड़ों का सारणीयन कर लेते हैं तो उनकी तुलना करनी आसान हो जाती है, हम आसानी से उनकी तुलना कर सकते हैं। जैसे एक उदाहरण के तौर पर आप यहाँ देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर जनगणना 2001 के आंकड़ों का एक टेबल लिया हुआ है और जनगणना 2011 के आंकड़ों का एक टेबल हमने यहाँ पर लिया है। तो ये जो दोनों टेबल जब हम आसपास रखते हैं, एक दूसरे के आमने सामने रखते हैं, तो हम यहाँ पे बहुत आसानी से क्या क्या हमको जानकारी निकल के आई थी 2001 की जनगणना में और क्या जानकारी हमको 2011 की जनगणना में आई, दोनों में क्या परिवर्तन आया, क्या अंतर आया, ये बहुत आसानी से हम देख पा रहे हैं। उसी तरीके से अगर हम इसके दूसरे उद्देश्य की बात करें तो हम देखते हैं कि विशेषताओं का स्पष्टीकरण होता है। अभी जैसे हमने जनसंख्या की बात की तो जनसंख्या के जो टेबल है वो ये बताते हैं कि उनकी विशेषता क्या है कि वो जनसंख्या के बारे में वो जो भी जानकारी है वो प्रस्तुत कर रहे हैं। कई बार हम कृषि से संबंधित इस तरह के जब अनुसंधान करते हैं तो कुछ कृषि से संबंधित इस तरह के टेबल बनाते हैं जो ये बात जिनसे निकल कर आती है कि कृषि के क्षेत्र में हमने जो भी अनुसंधान किया, या तो कृषि उपज को लेकर किया या अन्य किसी विवरण पे किया, तो वो सारी जानकारी हमको आसानी से यहाँ पे विश्लेषणात्मक तौर पर स्पष्ट रूप से हमको यहाँ पर मिल जाती है। यानी कि जिनका भी हम अनुसंधान करते हैं उसकी विशेषताओं को ये सारणियाँ स्पष्ट करती हैं। वैसे अगर हम बात करें कि सारे प्रश्नों का उत्तर हमको एक ही जगह मिल जाता है। जैसे अगर हम जनसंख्या के इसी टेबल की बात करें तो हम देखते हैं कि इसी टेबल में हमको जनगणना के द्वारा हमने देखा कि जनसंख्या कितनी थी, महिला और पुरुषों की संख्या कितनी थी, उनका लिंगानुपात कितना था, जनसंख्या का घनत्व क्या था। तो ये सारी चीजें, सारे प्रश्नों के उत्तर हमको एक ही टेबल से बहुत आसानी से मिल जाते हैं। तो एक इसका ये भी उद्देश्य है कि न्यूनतम स्थान पर, यानी कि कम से कम स्थान पर हम इसको लिख पाएं और थोड़ी सी जगह में सारी जानकारी एक साथ मिल पाए, ये भी इसका एक उद्देश्य है। दूसरी अगर हम अगले इसकी बात करें उद्देश्य की, तो हम देखते हैं कि द्वितीयक समंकों के लिए भी, द्वितीयक समंक के रूप में ये भी काफ़ी लाभदायक होता है। यानी कि अगर हम इन आंकड़ों को बहुत अच्छे से व्यवस्थित ढंग से सारणीबद्ध करके लिख पाएंगे तो भविष्य में अगर हमको इन्हें, इन आंकड़ों को, जैसे हमने पहले भी पढ़ा कि जो आंकड़े एक बार एकत्र कर लिए जाते हैं वो कभी ना कभी द्वितीयक समंक के रूप में अगर जरूरत पड़े तो यूज़ हो सकते हैं। तो अगर हम इनको सारणीबद्ध करके व्यवस्थित तरीके से लिख लेते हैं तो भविष्य में इन आंकड़ों को हम द्वितीयक समंक के रूप में आसानी से हासिल, आसानी से इनका प्रयोग हम कर सकते हैं।
तो ये तो थी उद्देश्यों की बात। अब अगर हम इनके महत्व की बात करें, अगर हम बिंदुओं के आधार पर देखें तो लगभग उद्देश्य में हमने जिन बिंदुओं पर चर्चा की वही सारे बिंदु लाभ या महत्व के अंतर्गत भी आ सकते हैं। जैसे कि तुलना करने में आसान है तो ये उद्देश्य भी हो सकता है, ये इसका महत्व भी है, लाभ भी है, या न्यूनतम स्थान पर इस, इन, इनको हम अंकित कर सकते हैं, ये भी इसका एक उद्देश्य, महत्व या लाभ हो सकता है। ठीक उसी प्रकार इसके कुछ अन्य महत्व भी हम लिख सकते हैं। जैसे हम देखें तो एक तो ये जटिल समंकों को सरल बनाती है। सांख्यिकी में जब हम अनुसंधान करते हैं तो जो आंकड़े संकलित किए जाते हैं वो बहुत सारे जटिल आंकड़े, छोटे-मोटे बहुत सारे आंकड़े जो होते हैं, हम जिनको व्यवस्थित करके अगर हम नहीं लिखते हैं तो वो समझने में थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है हमको, तो उन आंकड़ों को हम सरल करके सारणीबद्ध करके लिख सकते हैं। दूसरा एक महत्व इसका ये भी हो सकता है कि चित्र में प्रदर्शन का ये आधार बनते हैं। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि किस प्रकार जब हम टेबुलेशन कर लेते हैं, सारणीयन कर लेते हैं, उसके बाद हम इसका एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं। तो अगर हमने टेबल नहीं बनाया है, अगर हमने सारणी नहीं बनाई है, तो उसका चित्र बनाना या ग्राफ बनाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। वैसे ही एक महत्व हम ये भी कह सकते हैं कि एक रिकॉर्ड रखने में ये सहायक होते हैं, यानी कि पिछले कई सालों से हम जो अनुसंधान करते आ रहे हैं, हमने अभी जो अनुसंधान किया है, भविष्य में ये सारे रिकॉर्ड सुरक्षित रहे, इसलिए हम सारणीबद्ध करके इनको रखते हैं। अगला एक महत्व हम ये कह सकते हैं, जैसे कि हमने उद्देश्य में देखा कि द्वितीयक समंकों के रूप में इनका प्रयोग किया जा सके, तो द्वितीयक समंकों के रूप में भी ये लाभदायक होते हैं। अब अगर हम इनकी सीमाओं की बात करें, हमने देखा कि बहुत सारे इसके उद्देश्य हैं, बहुत सारे महत्व हैं, सांख्यिकी में काफ़ी लाभ मिलता है हमको सारणीयन करने से, टेबुलेशन करने से, लेकिन अपने आप में इनकी कुछ सीमाएं हैं। कौन-कौन सी सीमाएं हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि इसके लिए विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है। टेबुलेशन जब हम करते हैं, सारणीयन जब हम करते हैं, तो केवल एक ही टेबल, एक ही तरह का टेबल नहीं होता है कि हमको जो भी आंकड़े मिले हम उनको लाइन से लिख दें, ऐसा नहीं है। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि बहुत सारे टाइप के टेबुलेशंस होते हैं। आपने देखा होगा कि सांख्यिकी विभाग समय-समय पर बहुत सारे अधिकारियों की, बहुत सारे विशिष्ट योग्यता वाले व्यक्तियों की नियुक्ति करता है। तो क्यों की जाती है उन व्यक्तियों की नियुक्ति, क्यों मांगी जाती है उनके अंदर बहुत सारी विशिष्ट योग्यताएं? इसीलिए क्योंकि सांख्यिकी का जो कार्य होता है वो कहीं ना कहीं एक विशिष्ट योग्यता वाला व्यक्ति ही कर सकता है। अब अगर हम बात करें कि गुणात्मक तथ्यों की, तो हम देखते हैं कि टेबुलेशन में हम जिन समंकों का प्रस्तुतिकरण करते हैं वो उसकी मात्रा को तो बताते हैं। जैसे हमने देखा कि जनसंख्या इतनी थी, या कृषि उपज के बारे में हमने देखना देखा कि इतने टन का कृषि उपज हुआ, साक्षरता के बारे में हमने दर देखा, तो मात्रा को तो ये बताते हैं, लेकिन गुण से अभी भी अछूते हैं, ये गुण को नहीं बताते। तो हम ये कह सकते हैं कि मात्रात्मक जानकारी जो है वो हमको देते हैं, लेकिन गुणात्मक जानकारी नहीं देते।
अगली बात अगर हम इसकी करें तो हम देखते हैं कि एक्चुअली ये पूरक के रूप में प्रयोग होते हैं, यानी कि डायरेक्ट केवल जो सारणियन है, सिर्फ सारणियन से ही हम सांख्यिकी अनुसंधान की पूरी प्रक्रिया को सफल नहीं बना सकते या फिर वहाँ तक हम लाकर उनको एंड नहीं कर सकते, कहीं ना कहीं एक दूसरे पर आधारित होते हैं। जैसे सारणी जो होती है वो संकलित आंकड़ों के आधार पर बनाई जाती है, फिर सारणी के आधार पर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किया जाता है, तो कहीं ना कहीं ये सारी जो प्रक्रियाएं हैं वो एक दूसरे पे बेस्ड हैं। तो सारणी के बारे में हमने देखा कि क्यों बनाई जाती है सारणी, क्या उसके उद्देश्य है और उससे हमको क्या-क्या लाभ मिलता है। तो कौन सी सारणी बहुत अच्छी होगी जिसको हम कहेंगे कि बहुत अच्छी तरीके से सारणी बनाई गई है? आइए देखते हैं एक अच्छी सारणी के लक्षण। एक अच्छी सारणी में सबसे पहली बात तो ये है कि उद्देश्य के अनुकूल होनी चाहिए, यानी कि हमारा उद्देश्य है किसी को जनसंख्या संबंधी जानकारी देनी है या हमको जनसंख्या संबंधित आंकड़ों का जो हमने संकलन किया है उसको रिप्रेजेंट करना है, तो जो सारणी आप बना रहे हैं वो वास्तव में जनसंख्या से संबंधित आंकड़ों को बहुत अच्छे से प्रेजेंट कर सके। कृषि से संबंधित आंकड़े अगर हमने संकलित किए हैं तो उसको रिप्रेजेंट कर सके। अगर हमने साक्षरता या निरक्षरता से संबंधित आंकड़े लिए हैं तो वो दर्शा सके। यानी कहने का मतलब है कि जिन उद्देश्य से अनुसंधान किया जा रहा है उस उद्देश्य को वो फुलफिल कर सके, ऐसी सारणी हमको बनानी चाहिए। दूसरे अगर हम इसके लक्षण की बात करें तो एक तो ये सुनियोजित होनी चाहिए और वैज्ञानिक ढंग से इसका प्रस्तुतिकरण होना चाहिए, क्योंकि हमने पहले भी देखा कि सांख्यिकी की ये जो संपूर्ण प्रक्रिया है वो कला भी है और विज्ञान भी है। सुनियोजित अगर हम बात करें तो एक कलात्मक ढंग से, एक नियोजित ढंग से कि कैसे हमको सारणी का निर्माण करना है ये तय करना होगा। और वैज्ञानिक ढंग से अगर हम बात करें तो क्रमबद्ध तरीके से उसको बहुत अच्छे से हमको व्यवस्थित रूप से प्रस्तुत करना होगा आंकड़ों को। फिर अगर हम इसके लक्षण की बात करें तो एक तो आकार उपयुक्त होना चाहिए। बहुत बड़ा टेबुलेशन, बहुत बड़ी सारणी अगर हम बनाते हैं तो कहीं ना कहीं वो पढ़ने वाले के लिए भी थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है या वो बोरियत महसूस कर सकता है। तो आंकड़ों की जो संख्या है या अनुसंधान की जो ज़रूरत है उसको देखते हुए, उनको उद्देश्य को देखते हुए सारणी का जो आकार है वो निश्चित करना चाहिए। वैसे ही एक महत्वपूर्ण बिंदु है कि आकर्षक होनी चाहिए सारणी। आप, आप अपनी टेबल में हॉरिजॉन्टल बनाएं या वर्टिकल बनाएं, कलर्स का प्रयोग करें, आंकड़ों को कुछ इस तरीके से व्यवस्थित करें कि वो देखने में भी आकर्षक लगे। तभी कोई भी वस्तु या कोई भी पठन पाठन की भी कोई सामग्री जब आकर्षक लगती है तभी कोई व्यक्ति उसे पढ़ना या समझना चाहता है। अगली बात, व्यवहारिक जो यहाँ पर गणना होती है, एक्चुअली जब हम सांख्यिकीय आंकड़ों को संकलित कर लेते हैं तो मूल उद्देश्य होता है अब उनका, अब उनकी गणना करना, यानी उन आंकड़ों के आधार पर फिर सूत्र आदि का प्रयोग करके वास्तविक जानकारी हासिल करना। तो इस तरह से व्यवस्थित तरीके से लिखा जाए कि उस सारणी के आधार पर उन, उसकी गणना यानी सूत्र आदि का प्रयोग उसमें किया जा सके।
अब अगर हम बात करें कि वर्गीकरण और सारणीयन में अंतर क्या है, देखने से एक जैसे लगते हैं, वर्गीकरण मतलब वर्गीकृत करके बांट दो, अलग-अलग जगह पे लिख दो, और सारणीयन भी वही है कि टेबुलेशन करना है, अलग-अलग टेबल में लिख दो, लेकिन फिर भी अपने आप में इसमें काफी अंतर है। तो कौन-कौन से अंतर है आइए देखते हैं। वर्गीकरण और सारणीयन में पहले अंतर की बात हम करें तो देखते हैं कि वर्गीकरण में हम क्या करते हैं कि हम जो संकलित आंकड़े हैं उनको उनकी प्रकृति के आधार पर अलग-अलग भागों में पहले तो बांटते हैं हम, यानी कि साक्षरता निरक्षरता को बांट दिया, महिला पुरुष से संबंधित कुछ आंकड़े हमने अगर संकलित किए हैं तो उनको हमने बांट दिया, इस तरह के तरह से। अब ये जो बटे हुए आंकड़े हैं इनको हम सारणीयन में सारणीबद्ध करते हैं। दूसरे अगर हम इसके अंतर की बात करें तो जो वर्गीकरण है वो देखा जाए तो विश्लेषण की एक रीति है। हम आंकड़ों को छांटते हैं, वर्गीकृत करते हैं, अलग-अलग करने के लिए हम उसका विश्लेषण करते हैं। लेकिन अगर आंकड़ों के अगर हम प्रस्तुतिकरण के सारणीयन की बात करें तो वो सिर्फ प्रस्तुतिकरण, यानी कि हमने जो छांट लिए आंकड़े, हमने जो निकाल लिए हैं, वर्गीकृत कर लिए, अब हमको उसको सिर्फ प्रेजेंट करना है सारणी के माध्यम से। तो जो वर्गीकरण की जो प्रक्रिया है वो पूरी विश्लेषणात्मक है और सारणीयन की जो प्रक्रिया है वो प्रस्तुतिकरण की प्रक्रिया है। अब अगर हम बात करें तीसरे इसके अंतर की तो हम देखते हैं कि वर्गीकरण जो है वो समंकों के गुण उसकी प्रकृति के आधार पर वर्गीकृत करता है, अलग-अलग करता है। लेकिन अगर हम सारणीयन की बात करें तो वो स्तंभ और पंक्ति के आधार पर, जैसे कि अभी हम आगे जब प्रैक्टिकली इसको बना के देखेंगे तो हम देखेंगे कि कैसे वो कॉलम में और पंक्तियों में वो बटे हुए होते हैं। तो ये तो इनके अंतर की बात थी। अब आइए देखते हैं कि किस प्रकार एक सारणी का निर्माण किया जाता है। इस पूरी सारणी को आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार इस सारणी में सबसे पहले हम यहाँ पर हमने सारणी की संख्या लिखी हुई है, क्योंकि जब हम अनुसंधान का कार्य करते हैं, सांख्यिकी का कोई भी हम कार्य करते हैं तो हम बहुत सारी सारणियों का प्रयोग करते हैं। तो प्रत्येक सारणी की संख्या हमको सबको संख्या के आधार पर अलग-अलग करना जरूरी होता है। तो सबसे पहले तो हमको इस सारणी को एक संख्या देनी है और उसके बाद आप देख रहे हैं कि उसको हमको शीर्षक देना है कि वो किससे संबंधित सारणी है, जनसंख्या से संबंधित है, कृषि के किसी कार्य से संबंधित है, साक्षरता निरक्षरता से संबंधित है, तो जिससे संबंधित सारणी है उस सारणी का आपको यहाँ पे शीर्षक देना है। उसके बाद आप ये पूरा टेबल देख पा रहे हैं जिसमें सबसे पहले हम यहाँ पर अनुशीर्षक देखते हैं। यहाँ पर जो सब टॉपिक इसका जो रहता है वो हम लिखते हैं, इसके जो उपशीर्षक रहते हैं उसको हम लिखते हैं।
उसके बाद हम देखते हैं उपशीर्षक, यानी कि जिसका हमने अनुसंधान किया है उसका एक मुख्य शीर्षक है। जैसे हमने शीर्षक में देखा कि जनसंख्या से संबंधित हम अनुसंधान यहाँ पर कर रहे हैं और उसकी सारणी हम बना रहे हैं। उप शीर्षक में हम लिखेंगे कि हमने उसके अंतर्गत हमको किस किस बिंदुओं पर यहाँ पर सारणी में हमको लिखना है। जैसे हमने महिलाओं की जनसंख्या, पुरुषों की जनसंख्या, जनसंख्या घनत्व या लिंगानुपात, तो किस किस बातों का हमने यहाँ पर अध्ययन किया है या फिर हम जिसकी जानकारी यहाँ पर देना चाहते हैं उसको हम यहाँ पर उपशीर्षक में लिखेंगे। उसके बाद इनकी जो मेन जानकारी है, वास्तविक जो जानकारी है इनसे संबंधित या इसका जो आंसर है इस टॉपिक के बारे में हमको जो डिस्कशन यहाँ पे लिखना है वो हम मेन बॉडी जो आप थर्ड कॉलम देख रहे हैं वहां पर हम इसको लिखेंगे। सारणी के नीचे भी दो चीजें हमको यहाँ पर जो महत्वपूर्ण चीजें दिखाई दे रही है, जिसमें एक है स्रोत, यानी कि ये जो आंकड़े जो आपने टेबल के अंदर लिखे हैं ये आंकड़े आपने कहाँ से हासिल किए हैं। पहले भी अध्यायों में हमने देखा है कि आंकड़ों का संकलन तो हम कर लेते हैं, लेकिन कहाँ से हमने संकलित किए उन आंकड़ों को, ये भी हमको कहीं ना कहीं इसकी जानकारी देनी जरूरी रहती है। तो स्रोत के अंतर्गत हम लिखेंगे कि इन आंकड़ों को हमने कहाँ से हासिल किया है। और नेक्स्ट आप देख रहे हैं पाठ टिप्पणी, फुट नोट। यहाँ पर हम लिखेंगे अगर इस पूरे टेबल में हमको कुछ विशेषताएं इसमें से निकाल के दिखानी है, कुछ विशेष संदर्भ, कोई ऐसा बिंदु है जिसको हमको हाईलाइट करना है, तो उसको हम यहाँ पे फुट नोट के अंतर्गत लिखेंगे। तो ये पूरा एक प्रारूप इस तरह से सारणी बनती है। इसके अंदर कौन-कौन से भाग होते हैं या फिर हम कह सकते हैं कि क्या सामान्य नियम होते हैं सारणी, सारणी को बनाने के, या ये देखते हैं। सबसे पहली बात शीर्षक। जैसे कि मैंने भी आपको बताया, किसी भी आ, कोई भी टॉपिक है, कोई भी अध्याय है, आप देखते होंगे बुक में भी कि हर अध्याय का एक शीर्षक होता है। वैसे ही हर सारणी का एक शीर्षक अगर दे दिया जाए तो पढ़ने वाला व्यक्ति या सारणी का जो अध्ययन कर रहा है वो व्यक्ति बहुत आसानी से समझ जाएगा कि वो जो सारणी है उसका शीर्षक क्या है और वो किससे संबंधित है। तो एक तो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि शीर्षक देना बहुत जरूरी है, टॉपिक देना उसका। दूसरी बात उपशीर्षक, यानी कि इस शीर्षक के अंतर्गत आप किन किन बिंदुओं का अध्ययन करेंगे। जैसे हमने उदाहरण के तौर पर देखा था कि मान लीजिए हमारा शीर्षक है जनसंख्या से संबंधित कोई सारणी है, तो उपशीर्षक में आप लिख सकते हैं कि जनसंख्या के अंतर्गत क्या क्या, महिलाओं की संख्या, पुरुषों की संख्या, जनसंख्या घनत्व या लिंगानुपात, ये इसके उपशीर्षक के अंतर्गत आ जाएगा। तीसरे अगर हम इसके नियम की बात करें तो हम देखते हैं कि आंकड़ों की तुलना, यानी कि अगर जब हमने टेबुलेशन कर लिया, जब हमने सारणियां बना ली, तो वो आंकड़े एक दूसरे के साथ इस तरीके से हमको प्रेजेंट करने होंगे वहां पर कि दो आंकड़े अगर साथ में है तो अगर जरूरत हो तो वो तुलना के योग्य, यानी कि आसानी से तुलना किए जा सके।
उसके बाद कई बार हम ज़रूरत पड़ने पर प्रतिशत या अनुपात जैसे गणितीय प्रक्रियाओं का भी प्रयोग करते हैं तो सारणी को इस प्रकार बनाना चाहिए कि जो उसके समंक है वो स्पष्ट दिखाई दे ताकि आवश्यकता पड़ने पर अनुपातों या प्रतिशत का प्रयोग भी किया जा सके। वैसे इसका एक नियम ये भी कहता है कि योग जो जैसे हमने टेबुलेशन टेबल बनाते समय भी हमने देखा था कि शीर्षक या उपशीर्षक कितने हैं किन किन बिंदुओं के आधार पर हम यहाँ पर टेबल में जानकारी दे रहे हैं, उसको हमको योग के अंतर्गत लिखना है। वैसे ही यहाँ पर पदों का उचित उल्लेख, जैसे कि मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है कि किस प्रकार से शीर्षक कहाँ पे लिखना है, प्रश्न जो सारणी हम बना रहे हैं उसकी संख्या हमको कहाँ पे लिखना है, उप शीर्षक कहाँ लिखना है हमको, और उसके बाद हमने देखा था कि अनुशीर्षक हमको कहाँ लिखना है, तो ये जो है स्टेप बाय स्टेप होने चाहिए। उसके बाद इसका नियम ये बताता है कि स्रोत, ये भी हमने अभी देखा था टेबल बनाते समय कि स्रोत यानी कि कहाँ से वो सोर्स क्या है जहाँ से आपको ये आंकड़े मिले, तो ये लिखना भी बहुत ज़रूरी होता है। इसके अभाव में ये माना जाएगा कि आपने जो जानकारी दी है या तो वो मिथ्या जानकारी है या भ्रामक जानकारी है। तो उसके बाद हमने देखा था फुट नोट यानी कि पाठ टिप्पणी, जो भी इस पूरे टेबल में जो विशेष बातें होती हैं, जो विशेष बिंदु होती हैं, जिनके बारे में आपको लगता है कि उसके बारे में और अधिक जानकारी यानी कि फिर से एक बार रिकॉल करवाना चाहिए, उसको आपको फुट नोट में जरूर देना चाहिए। वैसे इसका नियम ये कहता है कि उपसाधन किस अंक तक किया गया है, उपसाधन के बारे में, अप्रोक्सीमेशन के बारे में हमने इसके पहले के अध्याय में पढ़ा है। तो हमने देखा कि पाँच से अधिक अगर है तो हम उसको राउंड ऑफ कर सकते हैं, अगर आप पिछले चैप्टर को आपने अच्छे से देखा है तो। तो किस अंक तक, चार या पाँच या पाँच के बाद किस अंक तक उपसाधन किया गया है, इसकी जानकारी भी यहाँ पर सारणी में दी जानी चाहिए। वैसे इसका नियम ये भी कह सकता है कि कॉलम नंबर जो है, आगे हम देखेंगे कि किस तरह से हम सारणियों का निर्माण करते हैं, तो जितने भी कॉलम होते हैं और जितनी भी रो होती है उनको नंबरिंग करना यानी उनका नंबर देना बहुत जरूरी होता है। तो ये कुछ ऐसे नियम हैं जिनको फॉलो करते हुए ही हमको सारणी का निर्माण करना है। अब हम देखते हैं कि सारणियों के प्रकार क्या होते हैं। तो सारणियों के ये प्रकार आपके सामने दिख रहे हैं, इनको तीन भागों में बांटा गया है। पहला जो प्रकार है उद्देश्य के आधार पर है, दूसरा बनावट के आधार पर है और तीसरा जो प्रकार है वो मौलिकता के आधार पर है। तो अगर हम उद्देश्य के आधार पर सारणी की बात करें तो हम देखते हैं कि उद्देश्य के आधार पर दो प्रकार की सारणी होती है, सामान्य उद्देश्य वाली सारणी और विशिष्ट उद्देश्य वाली सारणी। सामान्य उद्देश्य वाली सारणी मतलब दैनिक जीवन में हम जिन छोटे-मोटे जो अनुसंधान कार्य करते रहते हैं, खोजबीन जो करते रहते हैं, सामान्य उद्देश्य के लिए बहुत ज़्यादा विशिष्ट उनका कोई उद्देश्य नहीं रहता, या फिर हम कहें तो अपनी ही जानकारी के लिए कि भविष्य में हमको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो तो उसके लिए हम सारणीबद्ध करके लिख दें तो वो सामान्य उद्देश्य होते हैं, सामान्य उद्देश्य वाली जो सारणियाँ होती हैं वो होती हैं।
एक अगर हम सामान्य उद्देश्य के उदाहरणों की बात करें तो जो दैनिक प्रकाशन होते हैं, सामान्य सार्वजनिक प्रकाशन जो होते हैं या जनगणना से संबंधित जो सामान्य प्रकाशन होते हैं उनको इसके अंतर्गत शामिल किया जा सकता है। अगर हम विशिष्ट उद्देश्य की बात करें तो विशिष्ट उद्देश्य वाली जो सारणियाँ होती हैं एक्चुअली वो सामान्य उद्देश्य पे बेस होती हैं। यानी कि सामान्य उद्देश्य के अंतर्गत हमने जिन सारणियों का निर्माण किया है उन्हीं को द्वितीयक समंक के रूप में लेके विशिष्ट उद्देश्य वाली सारणियाँ बनाई जाती है। जैसे जनसंख्या के जो नॉर्मल आंकड़े वो सामान्य उद्देश्य के अंतर्गत लिख दिए गए हैं, सारणी बना दी गई है। अब किसी मूलभूत किसी स्पेसिफिक किसी बिंदु पर अगर कुछ काम करना है, जैसे घनत्व निकालना है, तो यहाँ जो सामान्य उद्देश्य वाली सारणी में हमने सारणी बनाई है वहाँ से हम आंकड़े निकालकर उसका प्रयोग हम विशिष्ट उद्देश्य के लिए करते हैं। यानी किसी एक स्पेसिफिक उद्देश्य के लिए जब हम सारणी बनाते हैं तो वो विशिष्ट उद्देश्य वाली सारणी कहलाती है। अब अगर हम दूसरे इसके बात करें प्रकार की, तो हम देखते हैं कि बनावट के आधार पर जब हम सारणी बनाते हैं तो बनावट के आधार पर सारणी दो प्रकार की होती है। यहाँ आप देख रहे हैं, एक तो सरल सारणी और दूसरी जटिल सारणी। सरल सारणी जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि सिंपल टेबल होता है, यानी हम ये कह सकते हैं कि केवल एक ही गुणों का इसमें प्रदर्शन किया जाता है। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण हम प्रस्तुत कर सकते हैं कि ये जो टेबल आप देख रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे राज्य हैं और उन राज्यों में साक्षरता दर यहाँ पर दी हुई है। तो एक ही इसमें गुण है, राज्यों की साक्षरता दर यहाँ पे दी हुई है। तो ये जो सारणी है ये सरल सारणी हम इसको कह सकते हैं। ऐसी ही कोई सारणी है, कृषि से संबंधित कोई एक जानकारी दे दिए या किसी विद्यार्थियों के रोल नंबर से संबंधित एक जानकारी ऐसी सारणी में दे दिए, तो बहुत सरल स्टेप में केवल एक ही गुण जो प्रदर्शित करती है वो सरल सारणी कहलाती है। अब अगर हम जटिल सारणी की बात करें तो जटिल सारणी जो होती है उसमें केवल एक ही गुण नहीं रहता है, उसमें बहुत से गुण, एक से अधिक गुण या बहुगुण हम उनको कह सकते हैं वो होते हैं। अपने आप में ये जो जटिल सारणी है वो तीन भागों में बटी हुई है। एक तो हम इसे कहते हैं द्विगुण सारणी, उसके बाद त्रिगुण सारणी और उसके बाद बहुगुण सारणी। ये द्विगुणी, त्रिगुणी और बहुगुणी सारणी को हम आगे व्यवहारिक रूप से किस प्रकार बनाते हैं ये हम देखेंगे। फिलहाल हम देखते हैं कि जो तीसरा इसका प्रकार है, यानी कि मौलिकता के आधार पर जब हम सारणी बनाते हैं तो वो किस प्रकार बनती है। मौलिकता के आधार पर जब हम सारणी बनाते हैं तो वो दो भागों में बटी हुई होती है, एक तो मौलिक और दूसरे व्युत्पन्न। मौलिक यानी कि जैसे हमने समंकों के संकलन में देखा था कि कुछ समंक जो होते हैं वो प्राथमिक होते हैं, यानी मौलिक, पहली बार उनका अध्ययन करके वो डेटा जो है वो निकाले जाते हैं, मौलिक। तो वैसे ही ये जो सारणियाँ होती हैं वो मौलिक होती हैं, यानी पहली बार बनाई जाती हैं। और दूसरा जो व्युत्पन्न सारणियाँ होती हैं वो इनके आधार पर बनाई जाती है। जैसे मैंने बताया कि जनसंख्या से संबंधित किसी स्पेसिफिक अध्ययन को हमको अगर किसी को सारणीयन करना है तो हम ये मौलिक जो सारणी बनाई गई है, इसमें से हम कुछ डेटा लेकर व्युत्पन्न सारणी का निर्माण हम करते हैं।
बनावट के आधार पर जब हम सरल सारणी बनाते हैं तो उसका प्रारूप कुछ इस तरह होता है। इस सारणी में हम देख रहे हैं कि वर्ष 1981 की जनसंख्या के अनुसार भारत के कुछ राज्यों में साक्षरता का प्रतिशत अगर हमको लिखना हो तो हम इसके लिए दो तरी, दो कॉलम वाली एक सारणी बनाएँगे, जिसमें हम एक ओर राज्यों के नाम लिखेंगे और दूसरी ओर हम साक्षरता का प्रतिशत लिखेंगे। अब क्योंकि ये सरल सारणी है मतलब इसमें एक ही गुण का उल्लेख यहाँ पर किया जा सकता है। जटिल सारणी के अंतर्गत जब हम द्विगुण सारणी का निर्माण करते हैं तो यहाँ पर हम दो गुणों वाले समंकों का प्रदर्शन करते हैं। जैसे कि इस सारणी में आप देख रहे हैं, इस सारणी में श्रमिकों की संख्या को दो गुणों में विभाजित कर दिया गया है, यानी कि पुरुषों को अलग और स्त्रियों को अलग कर दिया गया है। इस पूरी सारणी में इसके दो या दो से अधिक अनुशीर्षक हो सकते हैं। यहाँ तीन कारखानों में कार्य करने वाले पुरुष और स्त्री श्रमिकों की संख्या दी गई है और श्रमिकों को दो गुण यानी कि लिंगानुसार विभाजित किया गया है। इस सारणी में आप देख रहे हैं कि पहला जो कॉलम है वहाँ पर कारखाने तीन दिए हुए हैं, ए, बी और सी। दूसरे कॉलम में दोनों गुणों का विभाजन किया गया है, यानी कि श्रमिकों की संख्या को दो गुण में पुरुष और तीसरे कॉलम में स्त्री में विभाजित किया गया है और चौथा कॉलम जो है वो कुल योग का कॉलम कहलाएगा। इस तरह का जो टेबल सारणी जो बनती है वो द्विगुण सारणी या डबल टेबल कहलाती है। ट्रिपल टेबल यानी कि त्रिगुण सारणी, आप देख पा रहे हैं कि इस पूरे सारणी में तीन गुणों वाले समंकों को प्रदर्शित किया गया है, यानी कि यहाँ पुरुष और स्त्री श्रमिकों को साक्षर और निरक्षर में भी वर्गीकृत किया गया है, तो ये त्रिगुण सारणी बन गई है। इस सारणी में पहले खाने में हम कारखाने का जो प्रकार है ए, बी और सी उसको देख पा रहे हैं। यहाँ पर हम इसको पहले स्त्री और पुरुष के गुणों में बांट देते हैं, यानी पुरुषों की को हम अलग कर दिए जानकारी को और स्त्रियों की जानकारी को हम अलग कर दिए। पुरुषों की जानकारी को भी हम साक्षर और निरक्षर में वर्गीकृत कर दिए और स्त्रियों की जानकारी को भी हम साक्षर और निरक्षर में वर्गीकृत कर दिए। इस प्रकार हमारे पास बहुत सारे कॉलम बन गए हैं। जैसे पहले कॉलम में हमने कारखाने की जानकारी दी है, दूसरे में साक्षर पुरुष, तीसरे में निरक्षर पुरुष, चौथे में साक्षर और निरक्षर पुरुषों का योग, पाँचवें कॉलम में हमने साक्षर स्त्री, छठवें कॉलम में निरक्षर स्त्री और सातवें कॉलम में साक्षर और निरक्षर का जो योग है वो, और अगला हमने जो अंतिम बनाया है वो योग का कॉलम है जो तीन भागों में बटा हुआ है, साक्षर महिला और पुरुष का योग, और निरक्षर महिला और पुरुष का योग नौवां कॉलम और कुल योग यानी कि ग्यारहवां कॉलम। तो इस तरीके से आप इसको देख पा रहे हैं कि ये जो पूरा टेबल बना हुआ है, ये ट्रिपल टेबल यानी त्रिगुण सारणी कहलाता है। इस पिक्चर में आप बहुगुण सारणी यानी मैनिफोल्ड टेबल को देख पा रहे हैं। बहुगुण सारणी समंकों की तीन से अधिक विशेषताओं को प्रकट करती है, यानी कि इसमें अनेक गुण वाले समंक को प्रस्तुत किया जाता है। इस सारणी में श्रमिकों की आयु की विशेषता भी जोड़ दी गई है। इस सारणी में हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर तीन कारखानों में काम करने वाले श्रमिकों का एक तो लिंग के आधार पर विभाजन किया गया है और साथ ही साथ आयु समूह के आधार पर भी विभाजन किया गया है। अब क्योंकि कई गुण इसके अंतर्गत आ गए हैं, इसलिए ये सारणी बहुगुण सारणी कहलाएगी। सारणी में हम देख रहे हैं कि पहला जो कॉलम है वो कारखाने की जो का जो प्रकार है ए, बी और सी उसको प्रदर्शित करता है। दूसरे कॉलम में स्त्री और पुरुष के अलग-अलग आयु वर्गों को प्रदर्शित किया गया है। तीसरे कॉलम में साक्षर पुरुष, चौथे कॉलम में निरक्षर पुरुष और पांचवें कॉलम में उनका योग। इसी प्रकार छठवें कॉलम में साक्षर स्त्री, सातवें कॉलम में निरक्षर स्त्री और आठवें कॉलम में उनका योग। कुल योग की अगर हम बात करें तो नौवें कॉलम में साक्षर का जो कुल योग है पुरुष और स्त्री को मिला के, दसवें कॉलम में पुरुष और स्त्री को मिला के निरक्षर का योग और ओवरऑल जो इसका टोटल कुल योग है वो ग्यारहवें कॉलम में दिया गया है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं क्योंकि ये कई गुणों को प्रदर्शित करते हुए ये टेबल बनाया गया है, इसलिए इस तरह के टेबल को बहुगुण सारणी या मैनिफोल्ड टेबल कहते हैं।
तो आइए अब सारणियन की रीतियों पर एक नज़र डालें, देखते हैं किस किस तरीके से हम सारणियन कर सकते हैं। रीतियों की अगर हम बात करें तो इसे हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो हम हाथ के द्वारा या बाई हैंड, जैसे हम अभी तक परंपरागत प्रक्रिया से कर रहे हैं सारणियन, वैसे कर सकते हैं, और दूसरी यांत्रिक यानी कि मैकेनिकल टेबुलेशन भी किया जा सकता है। हाथ से जब हम सारणियन करते हैं तो वो उस समय ठीक रहता है जब अनुसंधान का क्षेत्र बहुत बड़ा नहीं होता है, छोटा सा कोई रिसर्च रहता है, छोटा सा अनुसंधान रहता है। और दूसरी बात, जो समंक होते हैं, आंकड़े जो होते हैं वो बहुत थोड़े से आंकड़े होते हैं, तो वहाँ पर हम हाथ से सारणी का निर्माण कर देते हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, जैसे कि हम अभी तक करते आ रहे हैं। अब अगर हम इस किस तरीके से हाथ के द्वारा हम सारणियन करते हैं, इसको एक उदाहरण से देखें तो हम इसको और अधिक अच्छे से स्पष्ट कर पाएंगे। आइए देखते हैं हाथ के द्वारा किस तरह से टेबुलेशन किया जाता है, इसका एक उदाहरण।
हाथ के द्वारा जब हम सारणी का निर्माण करते हैं तो कुछ इस तरीके की सारणी हमारे सामने दिखाई देती है। जैसे कि इस सारणी में हम देख रहे हैं कि श्रमिकों की मासिक मजदूरी को यहाँ पर दर्शाया गया है। इसमें शून्य से चालीस, चालीस से अस्सी रुपए, अस्सी से एक सौ बीस रुपए, एक सौ बीस से एक सौ साठ रुपए और एक सौ साठ से दो सौ रुपए की मजदूरी को पहले कॉलम में अंकित किया गया है। यहाँ पर श्रमिकों की संख्या दी गई है जो दो, चार, सात, तेरह और तीन है। इसे दूसरे कॉलम में टैली चिन्ह के माध्यम से आप यहाँ पे देख रहे हैं कि टैली चिन्ह के माध्यम से इसे प्रदर्शित किया गया है। तो क्योंकि इस टैली चिन्ह का निर्माण हाथ के द्वारा किया गया है और ये पूरा का पूरा टेबल हाथ के द्वारा किया गया है, इसलिए इसे बाय हैंड या हैंडमेड टेबल या हाथ के द्वारा निर्मित सारणी हम कहते हैं।
तो आपने देखा कि जब अनुसंधान का क्षेत्र छोटा हो और सीमित आंकड़े हो तो हम हाथ के द्वारा भी सारणीयन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अब आइए देखते हैं कि क्या है मैकेनिकल मेथड ऑफ टेबुलेशन, यानी यांत्रिक विधि को हम कैसे टेबुलेशन के लिए यूज करते हैं। यांत्रिक विधि की हम बात करें तो सबसे पहला नाम जो सामने आता है वो है हरमन होलेरिथ का। हरमन होलेरिथ ने 1890 में एक ऐसी मशीन का आविष्कार किया जिसने टेबुलेशन का काम काफी आसान कर दिया। यूएस गवर्नमेंट में इस हेलोरिथ इनके द्वारा बनाई गई मशीन का प्रयोग जनगणना के लिए भी सबसे पहले किया गया और बहुत सारे सांख्यिकीय कार्यों के लिए, टेबुलेशन के लिए होलेरिथ की इन मशीनों का प्रयोग किया जाता रहा है। वास्तव में ये एक ऐसी मशीन है जो स्टेप बाय स्टेप काम करती है, इससे समय और श्रम दोनों की बचत होती है। क्या है इसके स्टेप और कैसे काम होता है होलेरिथ मशीन के द्वारा, आइए देखते हैं। आइए देखते हैं इसके स्टेप कौन-कौन से होते हैं, किस, किस प्रक्रिया के आधार पर ये मशीन पूरा कार्य करती है। तो पहला इसका स्टेप जो है वो है संकेतांकों में बदलना। जैसे उदाहरण के तौर पर शिक्षित अशिक्षित पर कुछ कोई अनुसंधान किया गया तो ये जो चर है हमने लिए हैं शिक्षित या अशिक्षित, उनको आ, किसी संकेत में बदल देना, उनको कोई नंबर या दो या तीन, एक या दो ऐसा कुछ नंबर दे देना। दूसरा इसका जो क्रम होता है वो होता है कि इन जो हमने संकेतों में बदले हैं इन संकेतों को कार्डों पर लिखना, यानी कि अब इनकी कोडिंग करना, मशीन के आधार पर इन संकेतों को कार्ड में लिखना। तो कैसे लिखा जाता है, जैसे कि आप इस पूरे मशीन के अंतर्गत देख रहे हैं कि छिद्र जो होते हैं, छेद के माध्यम से ये कोडिंग इनकी की जाती है, इन संकेतों को कार्ड पर कुछ इस तरह से छेद के द्वारा लिखा जाता है।
तीसरा जो इसका क्रम आता है कि परीक्षण करना होता है, क्योंकि मैकेनिकल टूल से ये पूरी प्रक्रिया की गई है तो ये परीक्षण करना होता है कि छिद्र के द्वारा जो संकेत अंकित किए गए हैं वो सही स्थान पर है या नहीं, यानी सही जानकारी प्रस्तुत कर रहे हैं या नहीं। अब अगली अगर हम बात करें इसके स्टेप की तो कार्डों को छांटना। हमने संकेत में बदल के कार्डों पर उसको संकेतों को अंकित कर दिया और छिद्र के माध्यम से हमने उनमें जो भी हमको संकेत अंकित करने थे वो हमने कर दिए। अब कार्डों को छांट छांट कर उनकी प्रकृति या जिस जिस जो भी वेरिएबल्स थे हमारे पास लिखने के, उन सबको अलग कर दिया जाता है। और अगले स्टेप में इस पूरी प्रक्रिया के लास्ट में इसका सारणीयन कर दिया जाता है, यानी कि उसी टेबुलेटिंग मशीन के द्वारा कार्डों को अलग-अलग छांट कर उसका टेबुलेशन यानी अलग-अलग हिस्सों में उनको रख दिया जाता है। तो मैकेनिकल जो हमारा प्रोसेस है उस पूरी प्रक्रिया में इस पूरी मशीन के कार्य करने के साथ-साथ ये टेबुलेशन की पूरी प्रक्रिया संपन्न होती है। अब क्योंकि ये एक मैकेनिकल प्रोसेस है, एक यांत्रिक प्रक्रिया है, तो जाहिर सी बात है कि सामान्य जो सारणीयन की प्रक्रिया थी उससे कहीं ज़्यादा लाभ इसमें मिलेंगे। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से लाभ हैं। पहली बात तो ये है कि हमने देखा कि किस तरह से सारी की सारी प्रक्रिया मशीन के द्वारा हुई, तो जाहिर सी बात है कि समय कम लगेगा, एक ये इसका महत्व है। दूसरे महत्व की हम बात करें तो शुद्धता। अब सारी प्रक्रिया मशीन के द्वारा हुई है और, और हमने साथ में इसका परीक्षण भी किया है, तो शुद्धता होनी तो जाहिर सी बात है होगी ही शुद्धता। तीसरे हम इसके लाभ की बात करें तो एक महत्वपूर्ण लाभ हमको यहाँ पे ये मिलता है कि मानवीय श्रम की बचत होती है। आपने देखा कि किस प्रकार मशीन का जो ऑपरेट करना पड़ता है वो किसी एक व्यक्ति द्वारा ऑपरेट करने पे ये मशीन पूरी प्रक्रियाबद्ध तरीके से सारणीयन का काम कर देती है। तो यहाँ पर मानवीय श्रम की बचत होती है। हमने देखा कम समय में शुद्ध रूप में मानवीय श्रम की बचत के साथ यहाँ पे काम हो जा रहा है। अगली एक इसकी, इसका महत्व ये भी हो सकता है कि अशुद्धियों को आसानी से पकड़ा जा सकता है। जब हम परीक्षण की प्रक्रिया में पहुँचते हैं, परीक्षण करते हैं, तो हमको आसानी से पता चल जाता है कि यहाँ पे क्या-क्या त्रुटियाँ हुई हैं। अब अगर हम इसके प्रयोग की भारत में बात करें तो क्योंकि काफ़ी प्राचीन समय से ये मशीनें इसका प्रयोग किया गया और उस समय इन मशीनों को खरीदना काफ़ी महँगा होता था, फिर भी कुछ विभागों में इन मशीनों का के प्रयोग का प्रचलन रहा है। भारत में अगर देखा जाए तो एलआईसी यानी भारतीय जीवन बीमा के संस्थानों में, और अगर बात की जाए तो सीडीए यानी कि प्रतिरक्षा लेखा विभाग में भी कहीं-कहीं इस तरह के सारणीय टेबुलेशन की मैकेनिकल मशीनों का, जिसे हम हॉलेरिथ मैकेनिकल मशीन कहते हैं, इनका प्रयोग किया गया है।
द्विचर आवृत्ति सारणी के लिए हम एक उदाहरण देखते हैं। इस तालिका में गणित के प्राप्तांक 20 विद्यार्थियों के दिए गए हैं और अर्थशास्त्र के प्राप्तांक भी 20 विद्यार्थियों के लिए दिए गए हैं। सबसे पहले हम टैली मार्क के लिए एक सारणी बनाएँगे, जिसमें हम अर्थशास्त्र के प्राप्तांकों को रो में लिखेंगे और गणित के प्राप्तांकों का जो वर्ग है उसे हम कॉलम में लिखेंगे। इस तरह से हमने अर्थशास्त्र के लिए जीरो से चार, पाँच से नौ, दस से चौदह और पंद्रह से उन्नीस ये वर्ग हमने बना लिए हैं। वर्ग बनाने से पहले हमको इस बात का ध्यान रखना है कि जो सबसे छोटा नंबर है अर्थशास्त्र का, जो सबसे छोटा प्राप्तांक है शून्य, और अर्थशास्त्र का जो सबसे बड़ा प्राप्तांक है उन्नीस, इसके बीच में हम बराबर बराबर अंकों का वर्ग बना लेंगे। तो अगर हम ऐसा करते हैं तो शून्य से चार, पाँच से नौ, दस से चौदह और पंद्रह से उन्नीस हमको वर्ग प्राप्त होता है। ठीक इसी तरह जब हम गणित का वर्ग बनाते हैं तो हम देखते हैं कि सबसे न्यूनतम प्राप्तांक शून्य और सबसे अधिकतम प्राप्तांक उन्नीस है। अब यहाँ पर भी हम शून्य से चार, पाँच से नौ, दस से चौदह और पंद्रह से उन्नीस का वर्ग बना लेंगे, जो कि कॉलम में हम लिखेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र में शून्य से चार अंक प्राप्त किया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि रोल नंबर चार, उसके बाद यहाँ हम देखते हैं कि रोल नंबर नौ, रोल नंबर ग्यारह और रोल नंबर उन्नीस, इन सभी ने शून्य से चार के बीच प्राप्तांक पाए हैं। अब हम देखेंगे कि ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जिन्होंने गणित में भी शून्य से चार अंक प्राप्त किए हैं। यहाँ पर हमको ये देखना है कि जिन विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में शून्य से चार अंक प्राप्त किए थे, उन्हीं में से गणित के कितने विद्यार्थी हैं जिसने शून्य से चार अंक प्राप्त किया है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो ऐसे विद्यार्थी हैं जिन्होंने गणित में भी शून्य से चार अंक प्राप्त किया है। अब हम ये देखेंगे कि जिन विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में शून्य से चार अंक प्राप्त किए थे, उनमें से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में पाँच से नौ अंक प्राप्त किया है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक विद्यार्थी ऐसा है जिसने पाँच से नौ के भीतर का अंक प्राप्त किया है।
अब हम देखेंगे कि शून्य से चार अंक अर्थशास्त्र में पाने वाले विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में 10 से 14 के बीच में अंक प्राप्त किया है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि एक विद्यार्थी ऐसा है जिसने 10 से 14 अंक गणित में प्राप्त किया है। अब हम देखेंगे कि अर्थशास्त्र में शून्य से चार अंक पाने वाले विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिसने गणित में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त किया है। तो गणित में ऐसे विद्यार्थियों की संख्या शून्य है। इसे हम टैली मार्क द्वारा यहाँ पर प्रदर्शित कर देंगे। दूसरे क्रम में हम पाँच से नौ के अंकों को देखेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र में पाँच से नौ के बीच में अंक प्राप्त किया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि सात विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र में पाँच से नौ के बीच अंक प्राप्त किए हैं। अब हमें यह देखना है कि जिन विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में पाँच से नौ के बीच अंक प्राप्त किए हैं, उनमें से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में शून्य से चार अंक प्राप्त किए हैं। तो हमको यहाँ दिख रहा है कि दो विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में शून्य से चार अंक प्राप्त किए हैं। इसी प्रकार हम देखेंगे कि जिन विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में पाँच से नौ अंक प्राप्त किए हैं, उनमें से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में भी पाँच से नौ अंक प्राप्त किए हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि तीन विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में भी पाँच से नौ अंक प्राप्त किए हैं। अब हम देखेंगे कि जिन विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में पाँच से नौ अंक प्राप्त किया था, उसमें से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिसने गणित में 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त किया है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि केवल एक विद्यार्थी ऐसा है जिसने 10 से 14 के बीच का अंक प्राप्त किया है। अब हम देखेंगे कि अर्थशास्त्र में 5 से 9 के बीच अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त किया। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि केवल एक विद्यार्थी ऐसा है जिसने 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त किया है। ठीक इसी प्रकार अगले वर्ग को हम देखते हैं कि 10 से 14 अंक प्राप्त करने वाले अर्थशास्त्र के कितने विद्यार्थी हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि छह विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त किया है। अब हम देखेंगे कि जिन विद्यार्थियों ने 10 से 14 के बीच अंक अर्थशास्त्र में प्राप्त किए हैं, उनमें से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में शून्य से चार अंक प्राप्त किए हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों की संख्या नील है।
इसी प्रकार हम देखेंगे कि अर्थशास्त्र में 10 से 14 अंक पाने वाले कितने विद्यार्थी हैं जिन्होंने गणित में 5 से 9 अंक प्राप्त किए हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों की संख्या भी नील है। अब हम देखते हैं कि अर्थशास्त्र में 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त करने वालों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में भी 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त किए हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि चार विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र में के साथ साथ गणित में भी 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त किए हैं। इसी प्रकार अर्थशास्त्र में 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त किए हैं? तो हम यहाँ पर टेबल में देख रहे हैं कि दो विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त किया है। ठीक इसी प्रकार हम देखते हैं कि अर्थशास्त्र में 15 से 19 अंक, अर्थशास्त्र में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की कुल संख्या तीन है। अब हम देखेंगे कि जिन विद्यार्थियों ने अर्थशास्त्र में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त किए हैं, उनमें से कितने विद्यार्थियों ने गणित में शून्य से चार के बीच अंक प्राप्त किए हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों की संख्या एक है। इसी प्रकार हम देखते हैं कि अर्थशास्त्र में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में 5 से 9 के अंदर अंक प्राप्त किए हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों की संख्या नील है। इसी प्रकार हम देखते हैं कि अर्थशास्त्र में 15 से 19 के बीच अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में भी 10 से 14 के बीच अंक प्राप्त किया है। तो हम देखते हैं कि ऐसे विद्यार्थियों की संख्या भी नील है। इसी प्रकार 15 से 19 अंक अर्थशास्त्र में प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गणित में भी 15 से 19 के बीच ही अंक प्राप्त किए हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ऐसे विद्यार्थियों की संख्या दो है। इस प्रकार टैली चिन्हों को रो और कॉलम में जब हम ऐड करते हैं तो हम ये देखते हैं कि अर्थशास्त्र में शून्य से चार अंक पाने वाले विद्यार्थियों की टोटल संख्या चार है, पाँच से नौ अंक पाने वाले अर्थशास्त्र के विद्यार्थियों की संख्या सात है, दस से चौदह के बीच अंक पाने वाले अर्थशास्त्र के विद्यार्थियों की संख्या छह है, पंद्रह से उन्नीस के बीच अंक पाने वाले अर्थशास्त्र के विद्यार्थियों की संख्या तीन है। ठीक इसी प्रकार गणित के टैली चिन्हों को अगर हम देखें तो ये पता चलता है कि गणित विषय में शून्य से चार अंक पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या पाँच है,
पाँच से नौ अंक पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या चार है, दस से चौदह अंक पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या छह है और पंद्रह से उन्नीस अंक पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या पाँच है। इस प्रकार जब हम अर्थशास्त्र के रो और गणित के कॉलम को टैली करते हैं तो टोटल यहाँ पर 20 जो है स्टूडेंट्स के नंबर हमको प्राप्त होते हैं। इस टैली मार्क की सारणी के आधार पर हम नंबर वाली सारणी का निर्माण इस प्रकार से कर लेंगे, जिसमें अर्थशास्त्र और गणित के सभी प्राप्तांक और वर्गों को पुरानी तालिका के अनुसार ही बनाया गया है। इस प्रकार हमको एक बात को ध्यान रखना होगा कि अगर हम हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कॉलम का कुल योग यानी कि आवृत्ति को मिलाएँ या टोटल करें तो जैसे कि हम देख रहे हैं यहाँ पर स्टूडेंट्स की कुल संख्या 20 आनी चाहिए।